Hello student, Shiv Shankar paramedical में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का 9 बजे से जीके का टेस्ट है, रात प्रतिदिन 9 बजे से जीके का टेस्ट है बाबू, रात 9 बजे याद रखिएगा, प्रतिदिन जो है जीके का टेस्ट है आप लोग का पैरामेडिकल के लिए। जो स्टूडेंट पैरामेडिकल का एग्जाम देना चाहता है, किसका, जो स्टूडेंट पैरामेडिकल का एग्जाम देना चाहता है 2023 में, उनके लिए प्रतिदिन क्लास चलता है लाइव रात 9 बजे। आज जितने बच्चे हैं सारे जोड़ जाइए, अभी जितने अगल बगल आपके गांव के जो दोस्त हैं ना, उनको जोड़िए पैरामेडिकल क्लास के लिए, ठीक है, साढ़े आठ बजे और रात 9 बजे। तो देखिए आज का जो है आप लोग का जीके का टेस्ट है और 9 बज चुका है, 5-10 मिनट लेट भी हो गया तो कोई बात नहीं, हड़बड़ाइए नहीं। चलिए देखिए 9 बजे से आप लोग का टेस्ट है और एक बात हम सोल्यूशन कर देंगे। बहुत लोगों का था मैसेज आया था व्हाट्सएप पे कि सर कुछ बता दीजिए पैरामेडिकल के बारे में कि कौन कौन से कोर्स करें बेहतर होगा, ठीक है, तो सारा चीज बताएंगे। अभी आप लोग का टेस्ट है, टेस्ट दे दीजिए।
पहला क्वेश्चन है कि कुशल स्थानीय स्वायत्त शासन के लिए विख्यात दक्षिण भारत का राजवंश था। Option A Pallava, option B Chola, option C Vakataka और ऑप्शन डी राष्ट्रकूट। क्या होगा राइट आंसर कमेंट कीजिए, आपके पास है 10 सेकंड का समय। देखिए कुशल स्थानीय स्वायत्त शासन के लिए जो विख्यात दक्षिण भारत का राजवंश था वो है आपका कौन सा, चोल है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कला की गंधार शैली की उत्पत्ति हुई थी। ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यकाल में, ऑप्शन बी अशोक के राज्यकाल में, ऑप्शन डी ऑप्शन सी में दिया पुष्यमित्र शुंग के राज्यकाल में और ऑप्शन डी कनिष्क के राज्यकाल में। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास इस क्वेश्चन के लिए मात्र 10 सेकंड का समय। कला की गंधार शैली की उत्पत्ति हुई थी किसके काल में? तो कला की गंधार शैली की उत्पत्ति हुआ था आपका कनिष्क के राज्यकाल में हुआ था। राइट आंसर हो जाता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है उच्च शिक्षा का केंद्र वल्लभी स्थित था। ऑप्शन ए गुजरात में, ऑप्शन बी महाराष्ट्र में, ऑप्शन सी बिहार राज्य में और ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल राज्य में। क्या होगा राइट आंसर बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास है मात्र 10 सेकंड का समय। उच्च शिक्षा का केंद्र वल्लभी जो स्थित है वह कहाँ स्थित है? तो वो स्थित है आपका गुजरात में। जी हाँ, वल्लभी कहाँ है? गुजरात में। राइट आंसर हो जाता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कहता है अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद कौन ले गया था? Option A Alauddin Khilji, option B Muhammad Tughlaq और ऑप्शन सी फिरोज तुगलक और option D Ibrahim Lodi. Right answer क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिए, इस क्वेश्चन के लिए आपके पास है 10 सेकंड का समय। कहता है अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद कौन ले गया था बताइए।
तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका कौन ले गए थे? मोहम्मद तुगलक। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कानपुर स्थित है ऑप्शन ए सरयू नदी पर, ऑप्शन बी यमुना नदी पर, ऑप्शन सी गंगा नदी पर और ऑप्शन डी गोमती नदी पर। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास है दस सेकंड का समय। <clears throat> कहता है कि कानपुर स्थित है, कानपुर जो स्थित है किस नदी के किनारे? तो कानपुर स्थित है गंगा नदी के किनारे पर। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है भारत में औद्योगिक वित्त का कौन सा इनमें से स्रोत नहीं है? ऑप्शन ए भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, option B NABARD, option C राज्य वित्तीय निगम और option D unit trust of India. क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास इस क्वेश्चन के लिए दस सेकंड का समय। देखिए राइट आंसर जो है हो जाता है कि औद्योगिक वित्त जो कहता है कौन सा इनमें से स्रोत नहीं है, तो नहीं है आपका unit trust of India, option number हो जाएगा डी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है भारतीय अर्थव्यवस्था में किस पंचवर्षीय योजना काल के दौरान कीमत स्तर घटा? ऑप्शन ए प्रथम योजना, ऑप्शन बी दूसरी योजना, ऑप्शन सी चौथी योजना और ऑप्शन डी वार्षिक योजना। क्या हो जाएगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए जल्दी से, दस सेकंड है आपके पास। बताइए कि किस पंचवर्षीय योजना के काल के दौरान कीमत स्तर घटा था? तो वह घटा था चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान कीमत स्तर घटा था। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन कहता है भारत में नोट निर्गमन प्रणाली आधारित है। ऑप्शन ए अनुपातिक कोष प्रणाली पर, ऑप्शन बी न्यूनतम कोष प्रणाली पर, ऑप्शन सी स्थिर विनिमय प्रणाली पर और ऑप्शन डी पूर्ण परिवर्तनशीलता प्रणाली पर। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास इस क्वेश्चन के लिए दस सेकंड का समय। बताइए कि भारत में नोट निर्गमन प्रणाली आधारित है तो किस पर आधारित है? राइट आंसर हो जाएगा आपका कि न्यूनतम कोष प्रणाली पर आधारित है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि बिहार राज्य की मुख्य नगद फसल कौन सी है? ऑप्शन ए चाय, ऑप्शन बी रबड़, ऑप्शन सी गन्ना और ऑप्शन डी नारियल और कॉफी। राइट आंसर क्या होगा बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए, दस सेकंड है आपके पास। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे नगद फसल जो आता है वो है आप बिहार राज्य का गन्ना। जी हाँ, गन्ना नगद फसल है। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा, होता है आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन कहता है भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? ऑप्शन ए अनुच्छेद 112 से 115, ऑप्शन बी अनुच्छेद 12 से 35, ऑप्शन सी अनुच्छेद 222 से 335, 235 और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, आपके पास है दस सेकंड का समय। किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं बताइए।
तो मौलिक अधिकार जो प्राप्त किए गए हैं, प्रदान किए गए हैं, वो 12 से लेकर 35 अनुच्छेद। राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया है। ऑप्शन ए संघीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित, ऑप्शन बी अंतर्राज्यीय परिषदों के निर्माण, और ऑप्शन सी मौलिक कर्तव्य, और ऑप्शन डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, आपके पास है 10 सेकंड। बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया, तो कौन सा नया अध्याय जोड़ा गया है? तो वो मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? Option A attorney attorney general, option B उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी विधि आयोग के अध्यक्ष, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, आपके पास है 10 सेकंड का समय। आप बताइए, भारत सरकार को कानूनी विषय पर कौन परामर्श देता है? तो परामर्श जो देता है ना कानूनी विषय पर, वो देता है अटॉर्नी जनरल देते हैं। तो राइट आंसर जो है हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कि संघीय लोक सेवा आयोग की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए संसद, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी भारत के मुख्य न्यायाधीश, और ऑप्शन डी प्रवर समिति। राइट आंसर क्या होगा? कमेंट कीजिए, 10 सेकंड है। संघीय लोक सेवा आयोग की जो नियुक्ति करता है वो कौन करता है? तो वो करते हैं राष्ट्रपति। जी हाँ, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? बताइए। ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी संसद, और ऑप्शन डी विधि मंत्रालय। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, 10 सेकंड है आपके पास। देखिए, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की जो संख्या वृद्धि करने की शक्ति है वो किन के पास है बताइए। तो वृद्धि करने की जो शक्ति है वो वह है आपका संसद के पास। तो राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन कहता है, भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? ऑप्शन ए भूमि सुधारों का क्रियान्वयन, ऑप्शन बी न्यायिक पुनरीक्षण, और ऑप्शन सी निर्धनता निवारण कार्यक्रमों का क्रियान्वयन, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, आपके पास है मात्र 10 सेकंड का समय। कहता है भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? कौन नहीं आता है? तो नहीं आता है आपका न्यायिक पुनरीक्षण नहीं आता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन ए शक्तियों का विकेंद्रीकरण, ऑप्शन बी लोगों की हिस्सेदारी, सामुदायिक विकास, और ऑप्शन डी ए सभी। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास है मात्र 10 सेकंड का समय।
बताइए, भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व कौन करता है? बताइए। देखिए, भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व जो करता है वो शक्तियों का विकेंद्रीकरण, लोगों की हिस्सेदारी, सामुदायिक विकास सभी करता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है, भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सफल राष्ट्रीय उत्पादन में सबसे अधिक योगदान करता है? ऑप्शन ए प्राथमिक क्षेत्र, ऑप्शन बी द्वितीयक क्षेत्र, ऑप्शन सी तृतीयक क्षेत्र और ऑप्शन डी सार्वजनिक क्षेत्र। क्या होगा राइट आंसर कमेंट कीजिए, आपके पास है दस सेकंड का समय। भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सकल कहता है कि सकल यानी सफल राष्ट्रीय उदान उत्पादन में सबसे अधिक योगदान करता है, तो वो करता है आपका कौन सा क्षेत्र? तृतीय क्षेत्र करता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कि भारत के बैंकिंग प्रणाली में उच्चतम बैंक कौन सा है? Option A State Bank of India, option B Reserve Bank of India, option C Central Bank of India और option D Industrial Development Bank of India. क्या हो जाएगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए, आपके पास है मात्र दस सेकंड का समय। भारत के बैंकिंग प्रणाली में उच्चतम बैंक जो है कौन सा है बताइए। तो उच्चतम जो बैंक है वो उच्चतम बैंक है आपका कौन सा? Reserve Bank of India. Right answer हो जाएगा आपका option number B, Reserve Bank of India. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है खेती के अंतर्गत क्षेत्र के अनुसार भारत में सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल कौन सी है? ऑप्शन ए गेहूं, ऑप्शन बी मक्का, ऑप्शन सी जौ और ऑप्शन डी चावल। क्या होगा राइट आंसर कमेंट कीजिए, आपके पास है मात्र दस सेकंड का समय। खेती के कहता अंतर्गत क्षेत्र के अनुसार भारत में सबसे महत्वपूर्ण जो खाद्य फसल है वो कौन सा है? तो सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है चावल। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कौन सा ऐसा कर है जो केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है लेकिन उसे प्राप्त आय को केंद्र और राज्य में विभाजित कर दिया जाता है? ऑप्शन ए में दिया है आयात शुल्क, ऑप्शन बी केंद्रीय उत्पादन शुल्क, ऑप्शन सी में दिया है निगम कर और ऑप्शन डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए क्या होगा राइट आंसर, आपके पास है दस सेकंड का समय। कौन सा कर है जिसको प्राप्त आय को केंद्र और राज्य दोनों में विभाजित कर दिया जाता है? कौन सा आय होगा? तो राइट राइट आंसर हो जाता है आपका, वो होगा केंद्रीय उत्पादन शुल्क। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है मदर टेरेसा द्वारा स्थापित संस्था कही जाती है। Option A miss Missionaries of Charity, option B Sisters of Charity, option C Centre of Charity और option D Charity for the Poor. क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से। मदर टेरेसा द्वारा स्थापित संस्था जो कही जाती है वो कौन सी संस्था है जो मदर टेरेसा ने बनाई थी?
तो राइट आंसर हो जाता है आपका missionaries of charity, option number हो जाता है ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है भारत ने पोखरण में अपना पहला परमाणु प्रशिक्षण किया था। ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौंसठ में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौहत्तर में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौरासी में और ऑप्शन डी उन्नीस सौ सतासी में। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, दस सेकेंड है आपके पास। कहता है भारत ने पोखरण में अपना पहला परमाणु परीक्षण जो किया था वो कब किया था? तो वह किए थे उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन कहता है भारत में संघीय वित्त संबंध कहलाता है, रखता है। ऑप्शन ए राज्यों के बीच वित्त से, ऑप्शन बी राज्यों व केंद्र के बीच वित्त से, ऑप्शन सी केंद्र एवं स्वशासित सरकारों के बीच वित्त से और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए। इस क्वेश्चन के लिए आपके पास है मात्र दस सेकंड का समय। भारत में संघीय वित्त जो संबंध रखता है वो किससे रखता है? तो भारत में संघीय वित्त संबंध रखता है आपका केंद्र एवं स्वशासित सरकारों के बीच वित्त से। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि भूमि सुधार के विषय के अंतर्गत है। ऑप्शन ए संघ सूची, ऑप्शन बी समवर्ती सूची, ऑप्शन सी राज्य सूची और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट कीजिए, दस सेकंड है आपके पास। देखिए भूमि सुधार के कहता है विषय के अंतर्गत है, तो भूमि सुधार विषय के अंतर्गत कौन है? तो वह है हो जाता है आपका राज्य सूची। कौन हो जाएगा? राज्य सूची होगा। राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी।
तो स्टूडेंट्स आप सभी का टेस्ट हो चुका है और हम सारा डिटेल भी ये एक वीडियो के रूप में दे देंगे कि कौन से बेस्ट रहेगा आपके लिए, गर्ल्स के लिए और बॉयज के लिए पैरामेडिकल में कौन सा कोर्स जो है बेस्ट है, बढ़िया रहता है, वो सारे चीज हम जो है बता देंगे, ठीक है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।